दोस्तों यार आज का अपना टॉपिक है आधुनिक काल। कक्षा 12th BA first year second year final year MA तक वाले विद्यार्थियों के लिए जरूरी है। विक्रम संवत 1900 से लेकर अब तक के काल को कहते हैं आधुनिक काल। आधुनिक काल को कुछ धाराओं के अंदर विभक्त किया गया है। आज इस वीडियो में उन धाराओं के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आधुनिक काल के टुकड़े के रूप में बात करते हैं तो सबसे पहले टुकड़ा माना जाता है भारतेंदु युग, जो भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र के नाम से पड़ा था भारतेंदु युग। देखिए एक हरिश्चंद्र जी के नाम से उन्होंने पढ़ गया था भारतेंदु युग। उसके बाद में थोड़े से इस युग के टुकड़े की तरफ चलते हैं तो अगला टुकड़ा हुआ द्विवेदी युग। उसके बाद के युग को कहते हैं द्विवेदी युग। भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद। देखिए छाया यानी कि कविता नहीं है तो छाया है। छायावाद के प्रमुख स्तंभ पंत प्रसाद निराला वर्मा को कहा जाता है, पंत प्रसाद निराला वर्मा। अब देखिए छायावाद क्यों कहते हैं, क्योंकि जिस समय कवि जो कविता लिखता था तब कुछ लोगों ने कहा ये कोई कविता थोड़ी ना है, ये तो छाया है, कविता की छाया है। छायावाद का उदय जिन परिस्थितियों में हुआ माना जाता है, कहते हैं कि कवि है, कवि का मन का हृदय है वो अंतर हृदय की अंतर कल्पना के लिए रो उठा था, क्योंकि आज तक कवि लिखता था वो राजा और महाराजाओं के लिए लिखा था, लेकिन पहली बार कवि है वो अपने हृदय की भावना के लिए लिखने लगा है। इसके लिए छाया लेखकों ने कहा, आलोचकों ने कहा ये कविता नहीं कविता की छाया है। छायावाद के बाद अगले काव्य की तरफ बढ़ते हैं तो प्रगतिवाद, मतलब कि नई तरह से प्रगति, मोह माया, मतलब कि जो प्राकृतिक सौंदर्य होता है उनसे विशेष प्रकार का लगाव हो गया, इसके लिए इसे कहते हैं प्रगतिवाद। प्रगतिवाद के बाद के काव्यों को हम यहाँ पे लिखते हैं प्रयोगवाद। प्रयोगवाद मतलब कि नए नए प्रयोग कर दिए गए, जैसे कि मेरा दिल ऐसे टूटा जैसे भुना हुआ पापड़, यह प्रयोगवाद का उदाहरण है। मतलब कि ये साइंस के साथ फैक्ट के साथ परिवर्तन करने लग गए कि कोई भी चीज है जो साइंस के साथ कल्पना करने लगे। प्रयोगवाद के बाद नई कविता, नई कविता की भाषा थी वो खड़ी बोली हिंदी थी, खड़ी बोली हिंदी के अंदर लिखी गई थी नई कविता। ठीक है, खड़ी बोली हिंदी के द्वारा लिखी गई कविता को कहते हैं नई कविता। एक बार फिर से समझ लेना, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता, साठोत्तरी कविता। 60 के दशक में लिखी गई कविता को कहते हैं साठोत्तरी कविता। All doubt clear. इन सब के बारे में पूरा का पूरा डिटेल से एक वीडियो कल तक अपलोड कर दूंगा। आपको वो वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लेना ताकि मेरे नई अगेन वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे।